हुआ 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 है यूट्यूब चैनल आप सभी का स्वागत है मेरी यूट्यूब चैनल पर अबस्ते दोस्तों आज हम जाड़ी चावल डालें इडिली के फुलने के लिए इसको धोक अची तरह से रख दूंगी फुलने के लिए फुल रागा तो फिर इसको पीछ के रख दूंगी दो दिन पहले एक ठर्ड़ी के टाइम है तो दो दिन मत्लम आख में विगाया तो सुबह पीछ के रख दो फिर दूसरी दिन सुबह में बटाओ अगर्मी के टाइम है भी ऐसी है जल्दी पीछ के जल्दी रह दो गर्मी के होता है के लेड़ी पीछते है तो चलता है लेकि ठंटी में नहीं होता है इसे पुरा होता है ज्ञाक आजाता है अबस में दोर्यू दाल पुराना चावल है पुराना चावल के इडली बनता है अच्छा कोई में चावल डाले में तो अच्छा बनेगा ही इडली बच्चे तो बड़ा पसंद से खाते हैं अबार बच्चे को रोज बना के देने गे रोज सा ही इली तो खाना तो घूली जाएंगे गुसरा खाना अब धोगे दुश्तो चावल इस पानी में डालीओ खुरने के लिए हो गया है मैं सांबर बनाने जा रही हो एक कोमड़ा है और इसको कद्दू भी बोलते हैं लाल भूपला भी बोलते हैं अलग अलग जगह पर अलग नान से जना जाता है और क्या क्या डालूंगी मैं वह मैं दिखाती हूँ आपको और सहजन भी डालते हैं लेकिन मुझे पसंद नहीं है बहुत जने सहजन भी डालते हैं उसमें सामबड में और बकी क्या क्या डालूंगी सामबड में वह मैं आपको बताती हूं सब सबजी डाल देते हैं, सामबड में तो सारा सबजी ये डलते हैं, पुझे मुझे पसंद नहीं है, मुझे तो यही टेस्टी रगता है, एक कुमड़ा है, टमाटर है, और प्याज, एक मसुरदाद, एक पाच्पोरन, धनिया पता, और यहां पे कड़ी पता, यहां अद्रक, इलासुन, इलाईची, डल्ची ने, तजपता, सुथा मिर्ची, और यह सामबड मसाला, अब इसमें, तेल राने जारी पुकर में, पुकर चाहाजी रख दियू इसके, दरम होने के लिए, जब तक दाल दो लेती हो, इसमें मिर्ची, अपाच्पुरन डाल लेती हो, काचछा , अब ढग रेती काँ संद Mih-Poach, पुकर चाहाता हो, रजफ हो, मिर्क रेती दोड़े, रखो उसे के का magari दोन तक माल मिर्क माल दोता, ये ये, तेक होया हो, उसमें पुकर उग concepts, रखोरो है, रखोरो हैं दोगी, पूब बाराओ, यह ग्रोराइद Health अजर शोपराराभघ पूर लागुची को पोरणा देगें, तो ख़रदी आच्छा आचा है और तेटी बुरचा है, अब इसले डाव देती वदरत, डाव देती हूं, पुमधरा, अब हल्दी, इसमें लाव निर्ची पोरणा और नमक, इडली में भी नमक रहेगा, तो इसमें रही साफ से नमक में डालेंगी, तो में टमाटे टाल देगें, इसमें डली डाल दे जिरूं, इसे 4 पाच में ऐसरा Mackla द्राइक और पानी डालेंगी, तो इस पानी डालेंगी, तो पेकिट 사 मसला का समभर मसला, वो दिरूं, जुत्रा मसला नहीं डाले, बस मिर्ची बॉला और हल्ली अरेवला मसला, समभर मसला, ये फ्राई हो चुका है आई इसमें मैं पानी डाल देते हूं अब इसका धकन लगा देते हूं मैं आपको पुड़ा करना चाहिए ने पुड़ा इडली बनाने जा रही हो इडली के आटा है इधर पानी डग दिव गरम होने के लिए इडली के बरतल में अब इसमें इडली लगाऊंगी कि छिप्ट्य ना असानी से निकल जाएगा इडली अब इसमें आटा डालेंगे चमच एकट चमच आटा डालोंगे पुरा आगया है इसमें अब इसको ठागे देते हूं से इडली पक गया है तो सारा इडली को ऐसी करके निकाल लेंगे अब फिर से इसमें तेल लगाएगे अब फिर रखेंगे इसमें पेगाएगे तक बारा आटा डालेंगे निकाल लेह हो अब उपर दझ्चुलका अब उपर कर अंधर है के वह आया झालकेन, बारखक रेखेंगे निकालके अब इसको चल रेखेंगे चट्नी पीसे ले, वाईग वाईग इसको कात लेती हूँ, इसमें, चार पांच हारा मिर्ची डालूँगी पिसने के लिए ये नाड़ील कात ली हूँ, अब इसमें डालके नमग डालके पिस लेती हूँ पीस लेती हूं दोनों डालके टेस्ट बहुत अच्छा लगता है बहुत जने वह चना डाल भी डालते हैं लेकिन महीं नहीं डाली हूं चना डाल इह तरका मार दियू तेल बड़ दिव गरम होने के लिए यह राई है इसमें लखसुन डाल देती हूं तर डाल देती हूं चटनी में तरका मार देती हूं आयटा मेरे तयार हो गया है इबली डोशा और चटनी सांबर इबली है जर सांबर है अब इसको रेडी हो गया है थाली इसकी पापा खाके आप लोग को टेस्ट बताएंगे कैसा बना हुआ है तो पपजी डूसा खा रहे है इतना नहीं खाएंगे हाँ हाँ वह भी मैं भी खाओंगे उसमें में भी खाएंगे कैसे लग रहा है पजी अतनी एक नमबर है अभी खाओंगे सांबर आप मनु को मुम्हें से पानी चूरा है कैसे लोग डावर यह वह अचाह एक ऊच्छी तरह बेरे मुसे पानी मनु को काना है काना है पर चूर पानी ने जिली खाना है मनु को जो सक्रेंगे डोसा इली दोनों काना है इसे डाल लिगे ना, इसे टलाओंगा, इसको इसे मिक्स करूंगा, इसे डाल लिगे ना, इसे डाल लिगे, अब खाल लिए, इसे अच्छा लगिया, आप इसे चटनी भी डाल दीये, अब खाले चाहे, यह कैसे लग रहा है, एक नमबर, एक नमबर, और मेरा नाम सो परसेंट में बनाई हुआ मैं टेशच्डी का सिह बनाई हुआ मिस्ते हैं अगले व्लोग में बाय बाय टेक केर